जै शिराम मित्रो आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि नौरात्री पर रोज या अश्टमीनों मितिथी को आप अपने घर पर ही आश्चान और सरल बिधी शे हवन कैशे कर सकते हैं साथ ही आप इस वीडियो में जानेंगे घर पर पूजा के लिए हवन समागरी हवन की शरल बिधी किस मंत्रों के साथ आहूती दे सब कुछ जानेंगे डिटेल में मित्रों हवन के बिना नौरात्री का पूजा अधूरा मानी जाती है अगर आप मंदिर में नहीं जा सकते या घर पर पंडित को नहीं बुलाना चाहते या पंडित का आभाव है तो घर पर ही सरल बिधी से हवन कर सकते हैं चैत नौरात्री सत्रा अपरेल को खत्म होगी नौरात्री में हर दिन माता के अलग-अलग सरूपों की पूजा की जाती है नौरात्री की शत्मी या अश्ट्मी या नौमी की पूजा बहुत बिधी पुरुवक की जाती है और हवन के साथ ही पूजा का समापन माना जाता है नौरात्री में हवन करनेशी बहुत ही शुफल मिलता है। माना जाता है कि हवन से प्रशन होकर मातारानी भक्तों की शारी मनोकमनाएं पूरी करती है और आरोग्य परदान करती है। आईए सबसे पहले जानते हैं घर पर पूजा के लिए हवन समागरी के बारे में। मित्रो घर पर हवन करने के लिए सबसे पहले हवन की सारी समागरी एकत्रित कर ले। इसके लिए सबसे जरूरी है कि आप हवन कुंड का इंतजाम करें। इसके बाद धूप, जो, नारियल, गूगल, मखाना, काजू, किश्मिश, छुहारा, मुंगफली, बेलपत्र, शहद, घी, शुगंद, अचछत ले। अब इन सभी को मिला कर हविश्य बना ले। हविश्य यानि हवन के दौरान अगनी में डालने वाली समागरी को हविश्य कहते हैं। हवन के लिए अगनी प्रोजलित करने के लिए रूई, आम की लकड़ी, चंदन की लकड़ी, कपूर और माचिस रख ले। आईए अब जान लेते हैं हवन की शरल बिधी के बारे में। हवन के लिए उचिता स्थान पर आठ इंट जमा कर हवन कुंड बना ले। आप चाहे तो बजार से बनाए हवन कुंड भी ला सकते हैं। हवन कुंड के पास धूप दिप प्रोजलित करें। कुंड पर स्वास् इतियादी पदार्थों को मंत्रों के साथ आहूती दे। सबसे पहले ओम अग्नियाय नमाश्वाहा बोलकर अगनी कुंड में पदार्थों की आहूती दे। ओम गड़े साय नमाश्वाहा नाम से आहूती दे। इसके बाद शबी नौग्रहों के देवताओं के नाम की इसके बाद इन मंत्रों का जब करते हुए आहुती दे। इसके बाद दुर्गा सबस्ति या नवारन मंत्र का जाप करें और आहुती दे। वह नवारन मंत्र है ओम एम रिम ख्लीम चामुंडाय बीजे नमहा। इस बीज मंत्र से 108 बार हवन कुर्ण में हबीशे डाले। अब माता दुर्गा के सभी नामों से आहुती दे। जैसे ओम दुर्गाय नमस्वाहा ओम गौर्याय नमस्वाहा। इसके बाद। अब इसके बाद हवन में खिर का भोग डाले। फिर एक सुखा नारियल ले। इसके चारोर रक्षा सुत्रल पेट दे। इस पर घी मल ले। इस नारियल को हवन कुर्ण के बीच में रख दे। अंत में बचा हुआ हवन धुप को उपर से डालकर इस मंत्र को बोले। ओम पुण मदह पुण मिदम पुणात पुण मुद्धज्यते पुणश्य पुण मादाय पुण मेल विशेश्यते श्वाहा का जाप करें और यथा सक्ती दक्षिना माता के पास रख दे। अब परिवार सहित आरती करें। हवन संपन करें और माता से छमा मांगते हुए मंगल कामना करें। और हवन का भभूत शभी लोगों को लगाए हवन पुण होने पर कन्या भोजन करवाना चाहिए। विष्तार से दुर्गा पुजा हवन विधी देवी भागवत पुर्णा में बताया गया है कि दुर्गा सबसती के सभी अशलोक मंत्र है। अगर आप विष्तार से हवन करना चाहते हैं तो कवच, कील, अरगला का पाठ करते हुए दुर्गा सबसती के तेरा अध्याय के सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना धने बाद।